सुप्रीम कोट की ओर से हाल ही में समलांगिक विभा को मानेता देने वाली याजिका पर फैसला सुनाया गया है इस मामलें पर फैसला लेते हुए कोट ने कहा कि अपना साथी चुने का अधिकार सब को है कौन किस से विवा करना चाहता है या लोगों का मौलिक अधिकार है हाला कि समरांगिक विवा का कानून बनना चाहिए या नहीं यहाँ बाद कोट ने संसत पर छोड़ दी है मामले की सुनवाई चीफ जस्टिस दीवी चंद्रचूड, जस्टिस संजे किशन कॉल, जस्टिस हीमा कोली, जस्टिस रविंद्र भट और जस्टिस पीएस नरसिम्हा की सम्विदान पीटने की साथी कोटनी कहा कि या संसत क्यों तै करना है कि विशेश विवा अधिनियम यानि Special Marriage Act की विवस्था में बदलाव की जरूरत है या नहीं अधालत संसत के अधिकार शेत्र में प्रवेश नहीं करना चाहती है अनुचित 21 के तहट सम्मान के साथ जीवन एक मौलिक अधिकार है सरकार को नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करनी चाहिए Special Marriage Act को विभिन धर्म और जाती के लोगों को शादी करने देने के लिए बनाया गया है Same Sex Marriage के लिए इसे निरस कर देना गलत है अगर किसी कानून के तहट समलेंगिक विवा को दर्जाद दिया गया तो बाकी के कानूनों पर इसका असर पड़ेगा ये सारे विशे शंसत देखेगी वही मुख्य न्यायदिश टीवी चंदरचूर ने कहा किसी व्यक्ति को उसके जेंडर के अधार पर शादी करने से रोका नहीं जा सकता ट्रांसजेंडर व्यक्तिगत कानूनों सहित मौजूदा कानूनों के तहट शादी करने का अधिकार है समलैंगिक जोडे सहित आविवाहिक जोडे मिलकर एक बच्चे को गोत ले सकते हैं साते इस मामले पर सुप्रीम कोट के जस्टिट संजे किशन कौन ने कहा कि समलैंगिक ता प्राचेन काल से चलिया रही है समलैंगिक जोडे को कानूनी अधिकार मिलने चाहिए सरकार इसके लिए कमेटी बनाए समलैंगिकों के साथ हुए इतिहासिक भेदभाव को दूर करना चाहिए इनकी शादी को मानिता देना भी उनमें से एक कदम हो सकता है समलैंगिकों के साथ हो रहे भेदभाव के खिलाफ कानून बनना चाहिए इसके साथ ही कोट ने सरकार को कुछ खास तिशा निर्देश भी दिये कोट ने कहा कि केंद्र और राजसरकारे सुनिशित करे कि समलैंगिक जोड़े के साथ भेद भाप ना हो लोगों को समलैंगिक लोगों के प्रती जागरूप करे समलैंगिक समुदाय के लोगों की साहेता के लिए हेल्प लाइन बनाए किसी बच्चे का लिंग चेंज ओपरेशन तबी हो जब वह इस बारे में समझने योग्य हो जाए किसी को जवरन सेक्स प्रवर्ती में बदलाव वाला हार्मोन ना दिया जाए पोलिस ऐसे जोड़ों की साहेता करे समलैंगिक लोगों को उनकी मर्ज़ी के खिलाफ परिवार के पास लोटने के लिए मजबूर ना किया जाए ऐसे जोड़ों के खिलाफ अफयायार प्रात्मिक जांच के बाद ही दर्श हो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और अगर आपके पास हमालने कोई भी सवाल होतों से कमेंट मेले कि हमें जरूर बताएं जल्द ही आपसे फिर मलाकात होगी एक नई वीडियो पे एक नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए नवश्कार झाल आपके टॉपिक झाल क्युуск